Topic dialogue writing. What is dialogue writing? Dialogue writing किसे कहते हैं? तो लिखने से पहले हम लोग ये देखेंगे कि Dialog Writing होता क्या है। Dialogue shows the character speaking. Dialogue यानी कि जो कैरेक्टर्स यानी कि इंसान जब बोलते हैं तो उसे कहते हैं डायलॉग, और वो बोले हुए डायलॉग को जब हम लिखेंगे तो उसे कहेंगे dialogue writing. Conversation between two person. Conversation यानी कि बातचीत। जब दो लोग बात करते हैं तो वो दोनों की जो बीच की बात होती है उसे कहते हैं कन्वर्जेशन, और वही कन्वर्जेशन को जब हम नोटबुक में लिखेंगे तो उसे कहेंगे Dialog Writing. अब जो Dialog Writing होते हैं वो इस टाइप पे होते हैं। सबसे पहला होता है इंटरव्यू। इंटरव्यू यानी कि एक जो पर्सन है वो इंटरव्यू ले रहा है और दूसरा पर्सन है वो इंटरव्यू के क्वेश्चंस के जवाब दे रहा है। दूसरा होता है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में हो सकता है कि आप है वो अपने आप को इंट्रोड्यूस कर रहे हो, या फिर आप अपने फ्रेंड्स को अपनी फैमिली के साथ इंट्रोड्यूस कर रहे हो कि ये मेरा फ्रेंड है, इसका नाम ये है, इस तरह से। तो वो होता है इंट्रोडक्शन। मीटिंग्स। मीटिंग्स यानी कि जब हम किसी न्यू पर्सन से मिलते हैं, किसी नए इंसान से मिलते हैं, तो उससे क्या बात करते हैं, that is called meeting. और इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन यानी कि जब हम किसी के, अ, किसी से बात करते हैं और उसको कुछ पूछते हैं, जैसे कि ज़्यादातर होता है फ़ोन करना और पूछना, कि अगर मैं किसी कंपनी में फ़ोन करके पूछ रही हूँ कि मुझे आपकी कंपनी के प्रोडक्ट्स के बारे में जानना है, तो मैं क्वेश्चन पूछूँगी और मुझे वो उसकी इन्फॉर्मेशन देगा। तो ये हो गया कन्वर्जेशंस। इस टाइप के कन्वर्जेशंस वैसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन आपके जो सिलेबस में है वो इस टाइप के ये चार है। यहाँ पर एग्जाम्पल्स है, क्वेश्चंस लिखे हैं मैंने। पहला जो क्वेश्चन है वो है write a dialogues between two friends planning for Diwali. यानी कि पहला क्वेश्चन ये है कि हमको डायलॉग लिखना है दो फ्रेंड्स के बीच में जो दिवाली का प्लानिंग कर रहे हैं। दूसरा है write dialogues between student and a teacher. यानी कि दूसरा जो क्वेश्चन है वो ऐसा है कि टीचर और स्टूडेंट क्या बात कर रहे हैं, उसके बीच में डायलॉग्स लिखने हैं। और वो क्या बात कर रहे हैं, student is asking for 3 day holidays, यानी कि स्टूडेंट को टीचर से 3 दिन की छुट्टी चाहिए और उस बारे में टीचर और स्टूडेंट बात करेंगे। लास्ट वाला क्वेश्चन है write dialogues between interviewee. Interviewee, इसको ध्यान से देखना। इंटरव्यूई यानी कि जो पर्सन इंटरव्यू लेता है उसे कहते हैं interviewee. Write dialogues between interviewee taking interview of the celebrity, यानी कि आपको डायलॉग्स लिखने हैं कि एक इंसान इंटरव्यू ले रहा है किसी सेलिब्रिटी का और वो दोनों के बीच की जो बातचीत है, जो कन्वर्जेशन है, आपको वो लिखना है। तो इस टाइप के क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में आ सकते हैं।
अब देखेंगे एक एग्जाम्पल। पूरा Dialog Writing मैंने एक लिख के रखा है, वो डायलॉग हम यहाँ पर चेक करेंगे। क्वेश्चन है, write dialogues between two friends meeting after long time, यानी कि दो फ्रेंड्स के बीच की आपको डायलॉग्स लिखने हैं जो काफ़ी टाइम के बाद एक दूसरे से मिले हैं। अब लिखने से पहले मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे एक मैंने लाइन ड्रॉ की है पेंसिल से और उसी के ऊपर मैंने ये डॉट्स बनाए हैं। एग्ज़ाम में आपको इसी तरह से जो डॉट्स है वो एक ही लाइन में आने चाहिए। आपकी जो लाइंस है, आपकी जो डॉट्स है वो आगे पीछे नहीं होने चाहिए। तो आपको क्या करना है, पहले लाइन ड्रॉ कर लो और जब आपका डायलॉग्स फिनिश हो जाए तो अब लिखने के बाद ये लाइन को इरेज कर दो, तो आपके जितने भी डॉट्स है पहले वो सारे के सारे लाइन में रहेंगे। अब यहाँ पर जो फ्रेंड्स हैं उनके नाम नहीं दिए हैं, यहाँ पर जो फ्रेंड्स है वो फ्रेंड्स के नाम नहीं दिए हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर यूज़ किया है फ्रेंड ए फ्रेंड बी। लेकिन अगर एग्ज़ाम में आपको यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर नाम दिया जाए, जैसे कि राहुल और अमित, राहुल और अमित के बीच में आपको डायलॉग्स लिखने हैं, तो हम यहाँ पर राहुल और अमित यूज़ करेंगे। लेकिन यहाँ पर हमें नाम नहीं दिए हैं, क्वेश्चन के अंदर हमको नाम नहीं दिए हैं, इसलिए मैंने यूज़ किया है फ्रेंड ए फ्रेंड बी। और इस तरह से आपको डायलॉग्स लिखना है। और एग्जाम्पल, अगर आपका जो Dialog Writing है वो फोर मार्क का है तो आपको टोटल एट डायलॉग्स लिखने हैं। अगर आपका Dialog Writing फाइव मार्क्स का है तो आपको टेन डायलॉग्स लिखने हैं। इस तरह से आपको जो Dialog Writing है वो पूरा कंप्लीट करना है।